जो बीती रात है वहाँ पे कोई दो बजे के करीब इनके घर पे जो है पत, पथराव हो जाता है किन्हीं अज्ञात व्यक्तियों की तरफ से। तो अभी
ते अस सुत्ते दे हे मजे कन्नै अंदर ते सानूं कोई पता निं। जेल्लै धड़ल होएआ सानूं फिर पता लग्गा। अस उट्ठियै बाह्र आए ते असें एह्कड़ी खिड़की राहें दिक्खेआ ते सानूं इ'यां थोह्ड़ा शक्क पेआ भी कुछ टुट्टा ऐ। फिर अस इद्धर आए ते इद्धर आनियै दिक्खेआ ते पूरा कुछ लब्भी गेआ ते असें दरोआजा हैनी खोह्लेआ। इ'यां कंबियै गे अंदर डरियै गे ते फटोफट फिर इ'यां मुड़ा हा अंदर ते एह् बी डरी गेदा हा। इ'न्नै फटोफट एह्दे कोल होना कोई नंबर इ'न्न पुलिस गी फोन कीता। ते पुलिस आह्लें पुच्छेआ एड्रैस ते ओह् आई गे पंदरें बीहें मैंटें बाद ओह् आई गे ते फिर असें ते फिर उ'नें आखेआ अस आई गे आं पुलिस आं अस ते फिर असें दरोआजे खोह्ले कुंडे गेट खोह्ले फिर दरोआजा खोह्लेआ फिर बाह्र आए।
सत्य कहेंगे, सत्य लिखेंगे, सत्य चलेंगे।
नमस्कार, Dainik State Samachar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ वैशाली। तो दर्शकों, इस वक्त मैं Bishnah क्षेत्र के गांव चुंबिया पंता में हूं। तो आपको बताते चले तो इस घर जो जिस घर में इस वक्त मैं खड़ी हूँ, ये चुंबिया गांव का एक घर है। तो आपको बताते चले तो यहाँ पे कल रात जो बीती रात है वहाँ पे कोई दो बजे के करीब इनके घर पे जो है पत, पथराव हो जाता है किन्हीं अज्ञात व्यक्तियों की तरफ से। तो अभी तक कुछ भी पता नहीं चल पाया है कि किन लोगों की तरफ से जो है वो पथराव हुआ है। तो बताते चले तो इस घर के जो मेंबर्स थे, सदस्य हैं इस घर के, वो रात को घर के अंदर ही सो रहे थे। तो बताते चले तो घर के अंदर जब सो रहे थे तो किस किन्हीं अज्ञात व्यक्तियों की तरफ से जो है घर पे पत, पथराव हो जाता है। तो आप देख ही सकते हैं कि यहाँ पे कितने बड़े-बड़े जो पत्थर हैं वो पड़े हुए हैं। तो इस घर पे जब हमला होता है, पत्थर फेंके जाते हैं, तो इस घर की जो खिड़कियां हैं वो भी आप देख सकते हैं कि वो पूरी तरह से टूट चुकी हैं। तो घर की जो दीवारें हैं उस पर भी काफ़ी जो पत्थर हैं वो बजे हुए हैं, निशान जो जहाँ पे बने हुए हैं। तो किन्हीं अज्ञात व्यक्तियों की तरफ से जो पत्थर है वो फेंके गए हैं। तो पर अभी तक कुछ भी पता नहीं चल पाया है कि किस वजह से जो लोगों की तरफ से जो पत्थर किन्हीं अज्ञात लोगों की तरफ से जो पत्थर फेंके हुए हैं। तो हमारे साथ इस घर के जो सदस्य हैं वो हैं, तो हम उनसे बात करते हैं कि उनका क्या कहना है। आंटी जी, केह् आखदे ओ तुसें, किन्ने बजे दा टाइम हा जिसलै सारा पत्थर पे न तुं'दे घर?
बच्चा कोई दो बजे पंज मिंट पर। ते अस सुत्ते दे हे मजे कन्नै अंदर ते सानूं कोई पता निं। जेल्लै धड़ल होएआ सानूं फिर पता लग्गा। अस उट्ठियै बाह्र आए ते असें एह्कड़ी खिड़की राहें दिक्खेआ ते सानूं इ'यां थोह्ड़ा शक्क पेआ भी कुछ टुट्टा ऐ। फिर अस इद्धर आए ते इद्धर आनियै दिक्खेआ ते पूरा कुछ लब्भी गेआ ते असें दरोआजा हैनी खोह्लेआ। फिर असें असें हैनी दरोआजे खोह्ले।
कोई पुरानी रंजिश कुसै कन्नै, कोई लड़ाई झगड़ा पराना?
कोई निं।
साढ़ी म्हल्ले बिच कुसै कन्नै लड़ाई झगड़ा निं।
म्हल्ले च नेईं, बाह्र कुतै?
इ'यां ना, कोई मतलब गै निं। बच्चे साढ़े पढ़दे पढ़दे नौकर होई गे ते लड़ाई झगड़ा साढ़े कुसै कन्नै होएआ निं।
ते उस टाइम मतलब कि तुसें जेल्लै उद्धरों दिक्खेआ ते पैह्लें तुसेंगी पता निं चलेआ ते बाद चों तुसें दिक्खेआ कि भला जेह्ड़े पत्थर न ओह् बज्जा दे, ते उस टाइम तुसें पुलिस गी फोन कीता, म्हल्ले आह्लें गी कुसै गी?
ना, म्हल्ले मुल्ले कुसै गै निं, इ'यां कंबियै गे अंदर, डरियै गे। ते फटोफट फिर इन्ना मुड़ा हा अंदर ते एह् बी डरी गेदा हा, इन्नै फटोफट एह्दे कोल होना कोई नंबर, इन्न पुलिस गी फोन कीता ते पुलिस आह्लें पुच्छेआ एड्रैस ते ओह् आई गे पंदरें बीहें मिंटें बाद ओह् आई गे। ते फिर असें ते फिर उ'नें आखेआ अस आई गे आं पुलिस अस, ते फिर असें दरोआजे खोह्ले, कुंडे गेट खोह्ले, फिर दरोआजा खोह्लेआ, फिर बाह्र आए।
तो आप देख ही सकते हैं कि इनका कहना है कि ना तो हमारी कोई पुरानी रंजिश है ना कुछ। तो जो इस घर के सदस्य हैं वो घर के अंदर सो रहे थे, तो रात को ही कितनी अज्ञात लोगों की तरफ से जो है वो पत्थर इस घर में फेंके गए हैं। जो आप देख ही सकते हैं कि पीछे जो खिड़कियों के जो शीशे हैं वो भी टूट चुके हैं, दीवारों पे जो पत्थरों के निशान हैं वो भी बने हुए हैं। तो हमारे साथ तो और भी सदस्य हैं इनके घर के, तो हम उनसे बात करते हैं कि उनका क्या कहना है।
नमस्कार मैम।
क्या कहना है कि उस वक्त कैसा लगा, कोई आप रंजिश वगैरह?
मैम, हमारी गांव में किसी के साथ कोई रंजिश नहीं है। तो उस समय तो हमें ऐसे लगा था जैसे कोई धमाका हुआ है घर पे। तो धमाका होने के डर से ही हम जब सारे सदस्य घर से बाहर निकले, तो जब हम लॉबी में पहुंचे तो हमने अपने जो मेन डोर है उसको खोलने की कोशिश की, पर जब हमने विंडो से देखा कि बाहर तो बहुत ज़्यादा पत्थर पड़े हुए हैं, शीशे पड़े हुए हैं, फिर हमने डोर जो है वो नहीं खोला, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा डर गए कि पता नहीं कितने लोग आए हुए हैं, क्या करने आए हैं, किस मकसद से आए हैं, इसके लिए हमें कोई भी मतलब जानकारी नहीं थी। तो हम बहुत ज़्यादा डर गए थे, तो इसलिए फिर हमने एट ए टाइम पुलिस को कॉल की, बिश्नाह जेकेपी पुलिस को कॉल की, और उन्होंने कोई 15-20 मिनट तक वो हमारे इधर हमें प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन देने के लिए पहुंच गए। तो उनकी मदद से ही हम घर के बाहर निकल पाए, अदरवाइज़ क्या पता हमारा क्या हाल हो जाता।
तो आप देख ही सकते हैं कि इस घर में जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो भी हैं, वो भी काफ़ी डर चुके हैं, क्योंकि रात को इतनी ज़ोर से जो इनके घरों पे पत्थर हैं वो बरसाए गए हैं। तो एक किस्म से जो पत्थरों की वर्षा है वही हुई है। तो आप देख ही सकते हैं कि इस घर पे जो पत्थरों के निशान हैं वो भी इस घर की दीवारों पे आप साफ देख सकते हैं कि दीवारों पे जो पत्थरों के निशान हैं वो बने हुए हैं। तो इनको अभी तक कुछ नहीं पता कि किन लोगों की तरफ से जो पत्थर हैं वो बरसाए गए हैं। तो मौके पर ही जब इन उन्होंने जो पत्थरों की आवाज़ सुनी तो इन्होंने घर के अंदर ही रहे, बाहर नहीं निकले, क्योंकि डर इतना ज़्यादा फैल चुका था, क्योंकि पत्थर हैं जो वो बरसे जा रहे थे, तो उसकी वजह से वो अंदर ही रहे। तो अंदर से ही इन्होंने जब पुलिस को कॉल की तो पुलिस भी इनको प्रोटेक्शन देने के लिए पहुंच गई। तो अभी जो है पुलिस जांच पड़ताल कर रही है कि किन लोगों की तरफ से जो है वो पत्थर फेंके गए हैं। तो ये अभी जांच का विषय बना हुआ है कि किन लोगों की तरफ से जो पत्थर फेंके हुए हैं। तो ये सारा मामला है जे चुम पंडिता चुम्बियाँ जो Bishnah क्षेत्र का ही गांव है, वहाँ का है। तो इस घर के जो सदस्य हैं वो काफ़ी इस वक्त भी डरे हुए हैं कि उनका यही कहना है, ना तो हमारी किसी के साथ लड़ाई है, ना कोई रंजिश है, ना कोई पुराना ऐसा मसला है कि कोई हमारे घर पे जो है जो वो पत्थर बरसा सके। तो ये अभी जांच का विषय बना हुआ है कि किस वजह से है जो पत्थर हैं वो इस घर में फेंके गए हैं, जो सामान है वो तोड़ा गया। इनके घर वालों का ये भी कहना है कि जो कीमती सामान जैसे बाइक वगैरह, सिलेंडर्स, वो भी घर के बाहर ही लगे हुए थे, पर कीमती सामान था वो भी घर के बाहर ही रहा था, पर अभी उसमें से को कुछ भी चोरी नहीं हुआ। अगर चोर होते तो वो चोरी के मामले से यहाँ पे आए होते तो कोई ना कोई कीमती सामान तो लेके जाते जो घर के बाहर आंगन में ही पड़ा था, पर ऐसा कुछ भी नहीं, वो चोरी के मकसद से तो नहीं आए थे, क्योंकि अगर चोरी ही करनी होती तो वो सामान लेके जाते, ना कि यहाँ पे पत्थर बरसाते। तो वहीं ये अभी जांच का विषय है कि किस वजह से इस घर में है जो वो पत्थर बरसाए गए हैं। अभी देखते रहिए Dainik State Samachar. धन्यवाद।